कि हमारे घर में जवान बेटी है, हमारा परिवार है, हम चोरी नहीं ना कर रहे हैं, हम कैसे खिलाएंगे इन लोगों को। गांधी जी एक दिन सपना में उनके आ गए थे।
बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के गृह जिले नालंदा में फिर से एक बार जहरीली शराब पीने से पांच लोगों की मौत हो गई है। लेकिन बिहार में शराबबंदी पर फिर से एक बार सियासत तेज है। बिहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने भी सवाल खड़े किए हैं कि जब वो अपने लोकसभा क्षेत्र में जाते हैं तो वहाँ के लोगों को जवाब नहीं दे पाते हैं शराबबंदी की वजह से जितने भी लोगों की मौत हुई है या फिर वैसे लोग जो जेल में इस वक्त बंद है। हमारे साथ बात करने के लिए राजद के वरिष्ठ नेता शिवानंद तिवारी जी है। सर, जेडीयू बीजेपी आमने सामने है, सवाल खड़े कर रहे हैं बिहार प्रदेश अध्यक्ष जेडीयू भाजपा के जेडीयू पर कि शराबबंदी कानून किस तरीके से विफलता की ओर है।
देखिए, सिर्फ शराबबंदी कानून का सवाल नहीं है, इन दोनों के बीच में माने जो माने तनाव चल रहा है अंदर अंदर, उसका वजह शराबबंदी नहीं है। अभी देखिए कि वो सम्राट अशोक को लेकर के विवाद हुआ और काफ़ी कस के विवाद हुआ, उसमें जो है माने ऐसे शब्दों का इस्तेमाल हुआ जो आम तौर पर गठबंधन के दो लोग दलों के बीच में नहीं होता है। तो ये सिर्फ वहीं का मामला नहीं है। अब देखिएगा, पिछला जो विधानसभा का चुनाव हुआ, वो विधानसभा का चुनाव में माने नीतीश कुमार की जो पार्टी है उसकी बुरी दशा हो गई। अब अभी उनके, उनका जो गठबंधन है उसमें चौहत्तर विधायक हैं भारतीय जनता पार्टी के, तैंतालीस विधायक हैं इनके। तो एक समय था जब नीतीश कुमार का अपर हैंड होता था, उनके विधायकों की संख्या भारतीय जनता पार्टी के विधायकों से अधिक हुआ करती थी। तो एक ये भी कारण है कि दिखाई दे रहा है कि एक समय ऐसा था जैसे 2010 का जो विधानसभा का चुनाव हुआ, उसमें नीतीश कुमार का ही चेहरा सामने करके भारतीय जनता पार्टी के लोग भी चुनाव लड़ते थे। आज ऐसी स्थिति हो गई है कि नीतीश कुमार के चेहरे पर वोट मांगना कठिन हो गया है, ऐसा उन लोगों को लगता है। दूसरे ये है कि नीतीश कुमार का जो एक ऑरा था, नीतीश कुमार का जो एक कहिए कि माने एक नैतिक आभा उनकी थी, लोग मानता था कि नहीं साहब ये सिद्धांत वाले नेता हैं, ये ऐसे है वैसे है, कहते भी थे, सुशासन की बात होती थी, क्राइम करप्शन कम्युनलिज्म से हम जीरो टॉलरेंस है, ये सब बात जो है होती थी। लेकिन 2010 का जो चुनाव हुआ उसके बाद जो इन्होंने देखा कि उनके बदौलत सारे के सारे लोग जीत रहे हैं, तो इनको ये लगा कि हम अकेले भी चुनाव लड़ सकते हैं। 2014 में उन्होंने अकेले अलग हो गए गठबंधन से। गठबंधन से अलग हुए तो उस समय ये कह के अलग हुए थे कि हम मिट्टी में मिल जाएंगे फिर आपके पास नहीं आएंगे। अलग हुए, 2014 का चुनाव, लोकसभा चुनाव लड़े, लोकसभा के चुनाव में बुरी गत हो गई, बुरी गत हो गई। उसके बाद इनका और लालू यादव के बीच में गठबंधन हुआ, कांग्रेस भी उस गठबंधन में थी और फिर से सरकार बन गई।
अब उसके बाद पता नहीं क्या हुआ, डेढ़ साल पौने दो साल के बाद जो है वो पूरी पार्टी लेकर के फिर वहीं चले गए जहाँ से ये संकल्प करके निकले थे कि हम मिट्टी में मिल जाएंगे, अब नहीं आएंगे। तो एक जो उनकी मोरल अथॉरिटी थी वो भी ख़त्म हो गई। उसके बाद जो है पॉलिटिकल अथॉरिटी भी इस चुनाव में ख़त्म हो गई। तो अब उस तरह से भाव जो है भारतीय जनता पार्टी के लोग नहीं दे रहे हैं। शराबबंदी के सवाल पर सिर्फ संजय जायसवाल ही नहीं बोल रहे हैं, अब इनका जीतन राम मांझी का भी बयान आया था। ये क्या नाम है, सुशील सिंह है औरंगाबाद से एमएलए एमपी इनके पार्टी का, उसने कहा था कि बकवास है, वो तो शराब के, शराबबंदी कानून के उल्लंघन के आरोप में कुछ लोग गिरफ्तार हुए थे तो थाना पर धरना भी दिया था। और भी विधायक लोग समय समय पर बोलते रहते हैं। तो ये देखिए, बिहार में जिस तरह से गरीबी है, बिहार में जिस तरह से बेरोजगारी है, अब अभी जमुई जिला में एक औरत जो है उसके घर पर मैंने, मैं, पुलिस ने रेड किया, अब वो तलवार लेके खड़ी हो गई, त्रिशूल लेके खड़ी हो गई और दस लीटर देसी शराब महुआ वहुआ का बनाई होगी। वो बोल रही है कि हमारे घर में जवान बेटी है, हमारा परिवार है, हम चोरी नहीं ना कर रहे हैं, हम कैसे खिलाएंगे इन लोगों को। ये सवाल सिर्फ उसी का नहीं है, ये सवाल बिहार में एक बड़ी आबादी का है। और सबसे सस्ता लोगों को जरिया लगता है कि हम शराब जो है बेच के दो पैसा कमा लें। हम ऐसा भी हो रहा है कि लोग माने जेल जा रहे हैं और फिर निकलने के बाद वही धंधा कर रहे हैं, उनके पास कोई जरिया नहीं है। लेकिन अब नीतीश कुमार अड़े हुए हैं। वो गांधी जी एक दिन सपना में उनके आ गए थे और गांधी जी ने कहा कि मैंने बच्चा क्या कर रहे हो, देखो हम तो शराब के मैंने ये समर्थक नहीं हैं, अब इन्होंने बंद कर दिया। और उसके पहले देखिए कि किस तरह से हर पंचायत में शराब का, देसी शराब का ठेका इन्होंने खुलवा दिया।
एक मैं कोट करना चाहूँगा सर, समीक्षा बैठक हुई थी तो आपने कहा था कि पागल मुख्यमंत्री हैं, अभी इस वक्त कोरोना पॉजिटिव है वो, क्या लगता है नेगेटिव होकर आएंगे तो फिर से इस पर मंथन करना चाहिए, क्योंकि भाजपा एक सीधे तौर पर अब सवाल खड़े उठ कर रहा है।
अब ये तो उनके बीच में है, वो क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, हम जो है कि उसमें क्या बता सकते हैं। हम तो उसमें न तीन में है न तेरह में है, उनका है, उनको जवाब देना है, वो जवाब देंगे। इन दो लोगों दलों के बीच में है मामला, हम लोग को इससे क्या मतलब है। लेकिन ये पक्का है, हमको ऐसा लगता है कि फिलहाल जो है उत्तर प्रदेश का चुनाव है, उत्तर प्रदेश के चुनाव तक जो है जो भारतीय जनता पार्टी का भी आला कमान है वो नहीं चाहेगा कि माने कुछ गड़बड़ी यहाँ हो, ताकि कि इसका कोई नकारात्मक असर जो है वहाँ नहीं पड़े। क्योंकि वहाँ देखिए कि जितने उत्तर प्रदेश में जो माने पिछड़े, पिछड़ी बिरादरी के नेता लोग जा रहे हैं, वहाँ बैकवर्ड फॉरवर्ड वाली स्थिति हो रही है। अब नीतीश कुमार भी माने उस हिसाब से पिछड़ी जात में आते हैं। नीतीश कुमार का, का जो है सोनेलाल पटेल की जो वहाँ पार्टी है, सोनेलाल पटेल की बेटी जो है वो क्या नाम है भारत सरकार के कैबिनेट में है, लेकिन उसकी माँ जो है वो इनके इनके साथ चली गई है।
सपा के साथ जा रही है।
तो ये स्थिति है वहाँ, तो बड़ा बुरा हालत है। तब इसलिए अभी फ़िलहाल हमको नहीं लगता है कि कुछ होने जाने को है।
साफ तौर से सीनियर लीडर हैं आरजेडी के शिवानंद तिवारी, उन्होंने बताया है कि बिहार में जिस तरीके से शराबबंदी कानून के अलावा भी नीतीश कुमार जो है अनकंडीशनल अलायंस करके बैठे हुए हैं भाजपा के साथ, और ऐसे में अब इस पर विचार करने की ज़रूरत है। इस वक्त कोरोना पॉजिटिव है, नेगेटिव होके आते हैं तो देखते हैं क्या मुख्यमंत्री फिर से बिहार में शराबबंदी पर समीक्षा करते हैं या नहीं। आप बने रहें न्यूज़ पीआर के साथ। रमन राय, पटना।